वेलकम तो टॉटल टेस्ट, निस्की इस कीचन, प्लीज सब्सक्राइब दा चैनल, आज हम बनाएंगे कोको मिल्क शेक, कोको मिल्क शेक बनाने के लिए हमने मिक्सी का जार ले लिया है, कोफी पाउडर और शुगर ले लिया है, अब हम मिक्सी के जार में दो चम्मच कोफी डाल देंगे, कोफी पाउडर आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दो चम्मच कोफी पाउडर डालने के बाद, अब हम इसमें चीनी डालेंगे, चीनी आपने इसमें चार चम्मच डालनी है, आप जितना कोफी पाउडर इस्तेमाल करेंगे, उसका डबल आपने इसमें ची और चार चमक्चीनी डालने के बाद अब हम इसका एक पाउडर बना लेंगे और ये देखे हमने इसको दो से तीन मिनट अच्छी तरह ग्राइंड करने के बाद इस तरीके से हमारा जो पाउडर है कोफी का वैबन कर तयार हो जाएगा और पाउडर बनने के बाद अब हम इसमें दो आइस क्यूब डाल देंगे यह देखें आप इस तरीके से इसमें आइस क्यूब डालने और आइस क्यूब डालने के बाद इसको तीन से चार मिनट तक फिर ग्राइंड करने और ग्राइंड करने के बाद यह द आप ने यहां चार तरफ से हम इस तरीके से फैलाते हुए कोको शिरप डालने से जो हमारा दूद है देखने में भी अच्छा लेगेगा और डैकोरेट भी हो जाएगा। आपने तीन से चार चम्मच इस तरीके से गिलास में चारो तरफ डाल देना है और इसको डालने के बाद अब हम इसमें दूद डालेंगे दूद आपको ठंडा इस्तेमाल करना है और ये देखें अब हम इसमें दूद डालेंगे वनिला या बटर स्कोच भी ले सकते हैं अब हम जो इसका उपर का चॉकलेट आइस कर्देज दाल देंगे इस तरीके से उनको इसके बना के देए मैं easily पी लेंगे यह दूद पीने में बेहत देस्टी होता है और ice cream डलने के बाद तो बच्चे और भी शौक से इस दूद को पीएंगे और कुछ ice cream आप decorate करने के लिए इस तरीके से लगा दें और इसको लगाने के बाद अब हम इसमें one pinch coffee powder उपर से डाल देंगे इसको डालने से यह decorate भी हो जाएगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है और यह देखे हमने चारो तरब से फिर से इस पे सिरफ फैला दिया है और सिरफ फैलाने के बाद जो हमारा बचा हुआ ice cream का टुकडा था वह हमने उपर से इस पे रख दिया है और हमारा कोको मिलकशेक बनकर तयार हो गया है आप भी यह कोको मिलकशेक जरूर ट्राइ करें चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और पहला आइकन दबा दें